नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है ABR coaching centre में। दोस्तों इस क्लास में हम फिर से लेके आए हैं हरियाणा या फिर हो आपके SSC के या फिर CHSL के हो या फिर UPSC के किसी प्रकार के एग्जाम हो, तो Blackbook से क्वेश्चन हम लेके आए हैं एक बार फिर से। और आज का टॉपिक है हमारा आर्थिक सर्वेक्षण। तो आर्थिक सर्वेक्षण में हम बात करते हैं फर्स्ट की, वित्त वर्ष 2021-22 में रियल टर्म के कितने प्रतिशत विकास दर का अनुमान किया गया था? 9.2%, जो कि रियल टर्म का प्रतिशत विकास दर का अनुमान लगाया गया है। बात करते हैं वित्त वर्ष 2022-23 में GDP कितने प्रतिशत की दर से विकास होने का अनुमान है? तो 8 से 8.5% होने का अनुमान है। विश्व बैंक के अनुसार वित्त वर्ष 2022-23 में GDP कितने प्रतिशत की दर से विकसित होने का अनुमान है? तो 8.7% की दर से विकसित होने का अनुमान है। एशियाई विकास बैंक के अनुसार वित्त वर्ष 2022-23 में GDP कितने प्रतिशत की दर से विकसित होने का अनुमान है? तो 7.5% यानी कि 7.5% से विकास होने का अनुमान है। बात करते हैं IMF के ताज़ा विश्व आर्थिक परिदृश्य अनुमान के तहत 2021-22 और 2022-23 के भारत की रियल GDP विकास दर जो है वो 9% है और 2022-23 में कितने प्रतिशत रहने की संभावना है? तो 7.1% रहने की संभावना है। नेक्स्ट है 2021-22 में कृषि एवं संबंधित क्षेत्रों के प्रतिशत उद्योग के कितने प्रतिशत और सेवा क्षेत्र के कितने प्रतिशत बढ़ाने का अनुमान है? तो हमारा कृषि और संबंधित क्षेत्रों में 3.9%, उद्योग के 11.8% और सेवा कर के 8.2% बढ़ाने का अनुमान है। बात करते हैं नंबर 7 की, जो कि सितंबर 2021 के अंत तक भारत का बाह्य कर्जा बढ़कर कितना हो जाएगा? तो 593.1 बिलियन डॉलर का हो गया है। नेक्स्ट बात करते हैं 31 दिसंबर 2021 तक विदेशी मुद्रा भंडार कितना था? तो कितना था? 633.6 बिलियन डॉलर का विदेशी मुद्रा भंडार था। बात करते हैं नवंबर 2021 के अंत तक कौन कौन से देशों के बाद भारत चौथा सबसे ज्यादा विदेशी मुद्रा भंडार वाला देश था? तो चीन, जापान और स्विट्जरलैंड के बाद भारत चौथा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडार वाला देश था। नेक्स्ट बात करते हैं नंबर 10 की, तो 2021-22 यानी कि BE में GDP की तुलना में सामाजिक सेवाओं का व्यय बढ़कर कितना हुआ है? जो 2014-15 में 6.2% था, तो कितना हुआ है? 8.6% हुआ है।
31 दिसंबर 2021 तक बैंक ऋण में कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी दर्ज की गई है? तो 9.2% की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। 2021-22 जो कि अप्रैल से दिसंबर में CPIC मुद्रास्फीति घटकर कितनी रह गई है, जबकि 2020-21 में इसी अवधि में 6.6% थी, तो 5.2% रह गई है घटकर। बात करते हैं 2021-22 जो कि अप्रैल से दिसंबर तक खाद्य मुद्रास्फीति कितनी थी, जबकि पिछले वर्ष के समान अवधि में यह 9.1% थी, तो अब कितनी है? औसतन 2.9% है। थोक मूल्य सूचकांक यानी कि WPI पर आधारित थोक मुद्रास्फीति 2021-22 जो कि अप्रैल से दिसंबर के दौरान कितनी बढ़ी है? तो 12.5% बढ़ी है। 2020-21 में प्रतिदिन सड़क निर्माण बढ़कर 36.5 किलोमीटर हुआ, जो पिछले साल की तुलना में कितने की बढ़ोतरी हुई है? तो 30.4% की बढ़ोतरी हुई है। वर्ष 2021-22 में रेपो रेट दर कितनी थी? तो रेपो दर है जो वो थी 4%। अप्रैल नवंबर में 2021 में 75 प्रारंभिक सार्वजनिक निर्गम यानी कि IPO से कितने पैसे जुटाए गए हैं? तो 89,066 करोड़ रुपए जुटाए गए हैं। बात करते हैं भारत विश्व में कौन से स्थान पर सबसे बड़ा वन क्षेत्र वाला देश है, जबकि भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र में वन 24% है, जो कि विश्व के कुल वन क्षेत्रफल का 2% भाग है। तो कौन सा स्थान पर है? 10वां स्थान पर सबसे बड़ा वन क्षेत्र वाला देश है। बात करते हैं अगस्त 2021 में अधिसूचित प्लास्टिक कचरा प्रबंधन नियम 2021 का क्या उद्देश्य है? तो 2022 तक सिंगल यूज प्लास्टिक को समाप्त करना। नेक्स्ट बात करते हैं अप्रैल नवंबर 2021 के दौरान औद्योगिक उत्पादन का सूचकांक यानी कि IIP बढ़कर कितने प्रतिशत जो कि वर्ष दर वर्ष हो गया, जबकि अप्रैल नवंबर 2020 में यह -15.3% था, तो अब कितना गया है? 17.4% हो गया है। बात करते हैं भारतीय रेलवे के पूंजीगत व्यय में 2014 के स्तर की तुलना में 2021 में कितनी बढ़ोतरी हुई है? तो 5 गुना बढ़ोतरी हुई है भारतीय रेलवे के पूंजीगत व्यय में। बात करते हैं वर्ष 2020-21 में प्रतिदिन सड़क निर्माण की सीमा कितनी है? तो 36.5 यानी कि 36.5 किलोमीटर प्रतिदिन, जो कि 30.4% की बढ़ोतरी हुई है पिछले वर्ष के मुकाबले। बात करते हैं समग्र सेवा क्षेत्र GVA में 2021-22 में बढ़ोतरी कितनी होने की उम्मीद है? तो 8.2% बढ़ोतरी होने की उम्मीद है। भारत कौन से देश के बाद विश्व का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्टअप इन इकोसिस्टम बन गया है? तो अमेरिका और चीन के बाद तीसरा विश्व का सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम बन गया है। नेक्स्ट बात करते हैं हम इसमें भारतीय मान्यता प्राप्त स्टार्टअप्स की संख्या 2021-22 में कितनी हो गई है, जो वर्ष 2016-17 में केवल 735 थी, तो अब 14,000 से अधिक हो गई है। वर्ष 2021 में कितने भारतीय स्टार्टअप्स में यूनिकॉर्न का दर्जा हासिल किया है? तो 44 जो भारतीय स्टार्टअप है उन्होंने यूनिकॉर्न का दर्जा हासिल किया है। भारत में कुल कितने यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स अभी तक हैं? तो 83 स्टार्टअप्स भारत में हैं। यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स की बात करते हैं तो बात करते हैं 28वें की, सामाजिक सेवाएं जो कि स्वास्थ्य, शिक्षा एवं अन्य पर जीडीपी के अनुपात के रूप में केंद्र और राज्यों का व्यय जो 2014-15 में 6.2% था और 2021-22 का बजट अनुमान में बढ़कर कितना हो गया? तो 8.6% हो गया है। भारत में कुल प्रजनन दर जो कि TFR 2019 से 21 में कितनी थी? तो 2 थी। जल जीवन मिशन के तहत कितने जिले हर घर जल जिले बन गए हैं? तो 83 जिले हर घर जल योजना के जिले बन गए हैं। बात करते हैं तीसरे की, विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय सूचकांक में भारत का स्थान। तो इसमें फर्स्ट हमारा है मानव विकास सूचकांक यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट index 2021। संगठन है इसका संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी कि UNDP। भारत का स्थान है इसका 131वां और रैंक 1 देश है नॉर्वे। नेक्स्ट बात करते हैं ग्लोबल जेंडर्स गैप index 2021। संगठन है इसका विश्व आर्थिक मंच यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम्स, जो कि भारत का स्थान है 140वां और प्रथम देश है आइसलैंड। वैश्विक शांति सूचकांक 2021 Institute of Economics and Peace, जो कि भारत का स्थान है 135वां और फर्स्ट पर है आइसलैंड। नेक्स्ट है आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक यानी कि इकोनॉमिक फ्रीडम index 2022। संगठन है the heritage foundation. भारत का स्थान है 131 और फर्स्ट है सिंगापुर।
वर्ल्ड क्राइम index 2022 में संगठन है नम्बियो, भारत का स्थान है 76 और पहले पर है वेनेजुएला। बात करते हैं नंबर 7 की, क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स जो कि CCPI 2022, संगठन है इसका जर्मन वॉच और भारत का स्थान है 10वां, पहले स्थान पर है डेनमार्क और 4 देश। नेक्स्ट बात करते हैं वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस रैंकिंग 2021 में संगठन है इंस्टीट्यूट फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट यानी कि IMD, भारत का स्थान है 43वां और फर्स्ट पर है स्विट्जरलैंड। नेक्स्ट बात करते हैं करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2021, संगठन है इसका ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल और भारत का स्थान है 85वां और फर्स्ट पर है डेनमार्क, फिनलैंड और न्यूजीलैंड। बात करते हैं वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में संगठन है संयुक्त राष्ट्र, भारत का स्थान है 136वां और फर्स्ट पर है फिनलैंड। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक यानी कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2021 में रिपोर्ट्स विदाउट बॉर्डर्स जो कि इसका संगठन है, भारत का स्थान 142वां और फर्स्ट पर है नॉर्वे। बात करते हैं विश्व भूखमरी सूचकांक यानी कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021, इसमें संगठन है Concern Worldwide and Welthungerhilfe जो कि भारत का स्थान है 101 और फर्स्ट पर है बेलारूस। बात करते हैं ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स 2021 की और इसका संगठन है the economist intelligence unit यानी कि EIU और इसमें फर्स्ट है ऑकलैंड और न्यूजीलैंड। वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक यानी कि ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2021 जिसका संगठन है विश्व आर्थिक मंच, भारत का स्थान है 87 और फर्स्ट पर है स्वीडन। नेक्स्ट बात करते हैं नंबर 15 की, लोकतंत्र सूचकांक यानी कि डेमोक्रेसी इंडेक्स 2021, संगठन है इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट, भारत का स्थान है 46वां और फर्स्ट पर है नॉर्वे। नेक्स्ट बात करते हैं हम डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022 की, तो संगठन है वैरायटी ऑफ डेमोक्रेसी वीडेम यानी कि भारत का स्थान है इसमें 93 और फर्स्ट पर है स्वीडन। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक संगठन है इसका यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स, भारत का स्थान है 43 और फर्स्ट पर है अमेरिका। ग्लोबल इनोवैक्स इंडेक्स 2021 की रिपोर्ट के अनुसार संगठन है इसका world intellectual property organisation, Bharat का स्थान है 46वां और फर्स्ट पर है स्विट्जरलैंड।
हेनले पासपोर्ट index 2022, जिसमें संगठन है इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन यानी कि IATA। भारत का स्थान है 83 और फर्स्ट पर है जापान और सिंगापुर। बात करते हैं ब्लूमबर्ग इनोवेशन index 2021, जो कि संगठन है ब्लूमबर्ग बिजनेस। भारत का स्थान है 50वां और फर्स्ट पर है दक्षिण कोरिया। नेक्स्ट बात करते हैं ग्लोबल सॉफ्ट पावर index 2021, संगठन है ब्रांड फाइनेंस और भारत का स्थान है 36वां, फर्स्ट पर है Germany. Global digital skill index 2022 और संगठन है सेल्सफोर्स, जो कि भारत का स्थान है इसमें पहला भारत का स्थान है। बात करते हैं global investment and digital shopping, इसमें संगठन है लंदन एंड पार्टनर्स, इसमें भारत का स्थान है दूसरा और फर्स्ट है अमेरिका का। नेक्स्ट बात करते हैं SDG index, इसका संगठन है संयुक्त राष्ट्र महासभा, भारत का स्थान है 120 और <clears throat> इसमें फर्स्ट पर है फिनलैंड। नेक्स्ट बात करते हैं हम इसमें the wealth report, जो कि the wealth report 2022 Knight Frank संगठन है, भारत का स्थान तीसरा है और फर्स्ट पर है अमेरिका। ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप मॉनिटरिंग संगठन है इसका दुबई एक्सपो और भारत का स्थान है चौथा, फर्स्ट पर है सऊदी अरब। और इसी के साथ आज की क्लास में हमारा इतना ही, लेकिन Blackbook से संबंधित और भी बहुत क्वेश्चन हमारे सामने आने वाले हैं, लंबी क्लास चलेंगी। तो जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लें और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए घंटी का बटन जरूर दबा दें। तो चलिए मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए खुश रहिए, खुशहाल रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।